आपने असोब के स्वागट कुरे से गुजराद लगा जुनागर डिरेक्टा नकली कॉल सेंटर दुरीशी कुछे और यादे दोस चुन गे धुरीगिना चानी पाईशी कि कुटे नो जुन दो नागलेंद पर और एक जुन मनिपुर पर आसे कुछे किन तो masterminds कान तीन जुन आमदबाच पर एक जुन सुरेंद्रा नागर और एक जुन मुंबाइ पर थागया कन नपाईगिना से इतो call center पर American citizens कान गे fraud कुरूबले कौशिश कुरी थागया कुछे special technique चुलाईगिना Amazon पर पेपल निषिना पर पेमेंज कुरिया कान गे हैक कुरी थागी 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 Authorities पर आइजिकेशन जा हमोई Rupees 3 lakh cash और Rupees 8.50 lakh दाम थागया लगा समान तुरूश कुछे Suspects कान गे Thursday दुरी थागी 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 थागीना अग्रे थागया इशान प्लातनम लगा फ्लातनम थागी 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 मून दुरिक लगा एक्सर्विसमेन कान गे Mumbai-based Atharva Foundation प्र अम्बलेंस थागी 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 नागला एक्सर्विसमेन कान लगा welfare निमीडे Directorate of Cynic Welfare and Resettlement नागलां पर इतु प्रिजेक्ट निमीदे काम कुई दिशे, Saturday दीन दे एक्टार सेर्मिनी नागलन सिविल सेक्रेटर एज कॉम्लेक्स को ही मारी लोशे, कुदे होम कमिशनर नागलन अभिजित सिनापा अम्बिलेंस तो सब मेजर, होम कमिशनर पाव कुशी की मेडिकल इमर्जनसी हो मोई दे थिक टाइम दे सबुले लगे, इटो निमीदे एम्बिलेंस तो मोन दिस्रिक्ट लगा मानु कांगे बिशी मानादे। दिमापूर सिटी पितो दे स्ट्रीट लाइट फंक्चिन नाकुरिगिना थागे दो बिशी साल होयासे, कें तो इताताक एकु मेंटेनिंस नाकुरिगिनासे, कि निमीदे स्ट्रीट लाइट तो पुनाबुना पर इटुही एक्ता सवालासे, अिब गरն रपूर सबूर का दो जसेताता है कि निमापूर अपर लाइट द्रेट लाइट, प्तो भीस प्रिट लाइट करी विल गूनाध विला इ構ne कि अखे लिभ्याट थागे जगे। अजी इतू रेले वेडला गेट लगा अपर खुट अपर ऑलि लंवी इतूला शुट और जाजनाय। सुपर्मपर्याद के लिए लुटिया नियामा लोगार लोगा नियामा लॉटा रॉट तक कि द्ट से थी नहीं दो नहीं है जो कर दो एक ज्यानार नहीं आप पस्ते करह तो अपर में रहा है जा करह परा करता सो ब्सक्राइब 003 प्रिफ्ट में टेल इसे स्वाम्रकेट ड्टेश्ट मेजेश यह टा सिपस्ट लाइब बुट की युट है युट एट सिपस्ट लाइब भाज एट युट कैम और बंदी युट निमीटे पोस्लाग युट यटा जाए निस्ट के मन साल मोहान इती पॉपलीग पॉट्ट इ फिति एक्ता सावलासे इति आड़ दिमापू लागा कोईश को अले सेटीन डी टी कारा वोग एक्रणीड में जीडिन कारा अलिए नमय प्रम एक्तान के कि लीडनी सेडियों इको नखुरी दियान इमिटे पपलिक अटु खेगिना इडिया आल्ची कि वा लगा आपी गवासे। को अपय नाए इनका एदिमापूर। और एक ता मुगन इत्यो अवरोल डेफलोपमें लासा इसे कुए दिमापूरे हुए प्रe sal, गुあと आपускा प्रॉब भी नहीं आप की वे तार। जी आइ राती ते आरो की कुरूवाए से इतु तु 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 ताहिया ज़ने वो और एकता कंसें तु पप्लिक लाग आजा अशे केमरा मैं इने दिन तैंड झायां कीभी एत लिस्फ लाइप पोस्वीलिवी सावले थिदिभी एक बार दिखाय दिभी इत वस्ते इतु भूआ लगा इमापूर ताउन पितोर्डे किमान स्ट्रित पुोस असे इतु भूआ लगा पपलिक लगा इंधरेस्ट निमीटे दालिया लगा से किन्दू इते हा मुआन यहाई नन मेंटेनेंस नागूरा निमीटे इनेका अंधेरा आथे भूए थाकिवो दो क्रिस्मास आइले डिकोरेशन कुरिवो इतवी असे स्टीट लाइट गवादू किते भी नजुलिवो. चांसर न अर्टरी इस पावर डिपार्टमेंट हो इले बिता का लागा निचे ते आसे असे वेले. अटलीस स्टीट लाइट तू बनाय दिवीना. और पुपलीक लागा आसू तो. अवरी मन पुपलीक लागा लाइट बिल्डे दोस तका, स्टीट लाइट निमी दोस तका बाठा तू आर कुच जाई शे. होन मिल टीपी का निचे तू कुई ता़ के किंटू लाइट पार सप्लाइ तक भी दिवो नापरे स्ट्रीट लाइट वारो रखिगी ना इकू मतलब असना नाई इतु भी एक्ता सावाला से मोगाला का स्टेट्स तू की कुरी दिवुना दिमापूर ताउन पितर ते रती दे केकी एक्टिविटीस भी बिशी हुए यते इतु इतु स्ट्रेस ते भी फ्लाइ ओवर ते भी मनु आहाजा कुरे किन्टु स्ट्रीट लाइट है नाई में टेने नाखुरा हुए से किमान साल इनेगा रखिदी से इतु तु मोई नाज सब्सक्राइड ओड करेंसि moुष इंट कर बाह्ं यत्या जर्त किमा वर्ते सिघ्टी से वो पूंपूर झालि टो झालै नाख टवे खिज्च पांडर खुम्टम्यं को टिव खिल आखलेउ से भी बत्ले बाराइ जिखलों ओम्तु छों में टेसे तुमपूरार मैंटूरा PJP लगा election in charge appoint हुएगी नासे मिजराम लगा State Assembly election दो November 7 दे लोबुले schedule हुएगी नासे अरो नागलन Deputy Chief Minister यां तुमो पैतन दो Party लगा co-in charge हुबो मिजराम election दे मिजराम लगा 40 Assembly seats दो November 7 दे हुबुले से अरो counting दो December 3 दे हुबो लोचुले सौदू November 2018 दे हुआ परेद से परेद सी हुआ सब आपक भा कितल दे हुआ हुआ। भी सेंसेय मिजरान क्वें बुße टनersonरी कınaard है की अरो देधा COP1 दे gathered ुआ रोग्र सब्स् kinda दिजिए अरो पारा सब्सक्क्ता से दिए हुआ। कि जर्णे हैं जरी आड़ने, जरी से रखे हैं धने जरी से लिए लेपरीर में। ओर्वान विए लोड़न सबस्क्राइब करेंगा तक जहीं कि पूड़न कि अवार कि तक लिए सबस्क्राइब। हाँ, ज़े दगट 1 अवार। निदे अलुपाद्या ग्रामें कोशलिया योजनादो एकता सेंट्रेल सरकार लगा प्रोग्रामा से साँष ग्रामें कोशलिया योजना लगा नियुमे साब्ते प्रोजेश कान, टीया टीया निय Сपाने। following our joining in the institute we receive books, bags, devs, and also uniform talking about the house facilities, we get free bed mattress, below a bed sheets and below cover and one free drown box, food, everything's free about the entitlements, all the credits we get free, training course, and also all the travel expenses, like coming to training centers where we cover a pain account will प्सेटो राफ प्सेट्ट प्सेट के लिवंगायों प्सेटिज प्सेट का च्ताफ प्सेट अजय के लिवटर्प्सकेश के लिल Welcome back, Aargin News Prowo. Health and Family Welfare laga Union Minister Mansukh Mandavia. Para Saturday day Nagaland laga Sopsepohila Medical College, Nagaland Institute of Medical Sciences and Research ke officially innovate kurdi she. Pirah, Page, Kohima de, Taipaaro College Campus de monolith ektabhi kholai di she. इवन दे नागलिन चीप मिनस्टर नी पियो और अलक सेट डिनितरी इसकान भीशी थागिशे, NIMSR दो नागलिन उनिवरसिटी लोगो दे अफिलेट असे अरी याते 100 MBBS seats असे, को दे 85 seats दो नागलिन स्टुदेंस कान निमिदे असे, 15 दो बाहर स्टुदेंस कान निमिदे र कोशी की इतु, कोलेज पा मेडिकल एदुकेशन दियाएकला नोगिना, नागलिन दे हेल्ट इसुस थागिया कांभी साइडिबो, और यूद्स कान भाहर नाजाइगिना, नीजो लगा स्टेट दे पुरुबोले पारिया रास्ता कोलाइडिबो. इतो हो मोई, चीफ मिनेस जिए, नायमसर्ड एकता चेंटर इसुस थागिना, मांगिशे. झाल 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 With the inauguration of this college, I am confident that the healthcare delivery system in the state will be enhanced by offering quality education to medical professionals, conducting research and providing specialized care to patients. And this college will also provide a platform for medical research facilities and capacity building besides medical education. We all are aware that medical education has become one of the most desired streams of study amongst our youth and this college will help fulfill the dreams and aspirations of many. Today, Nagaland has a ratio of 5,386 persons per doctor, which is one of the lowest in the country. And as on date, there is acute shortage of doctors and we were also deeply confronted during the COVID-19 pandemic. Nonetheless, I am optimistic that the substantial numbers of MBPS seats can be increased in the coming years, making affordable medical education available and mitigate the shortage of doctors in the state and the country as well. The inauguration of this college is the fulfillment of the dreams of establishing a medical college in Nagaland that began during 2013 and 2014. Today is indeed a historic day for the people of Nagaland. As we just formally inaugurated our first medical college by our honorable Minister of Health and Family Welfare, Dr. Nanshuk Mandivyan. We have taken time out. Though he had heavy engagement. We are grateful to him and we will always remember facing this occasion and inaugurating our dream project of medical college. This medical college is a long felt dream because we have severe shortage of doctors and shortcoming in the delivery of secondary and tertiary level healthcare. Today, we got the history hospital Kohima accredited to the medical college. The medical college is sponsored by Government of India, as mentioned, the grantee and the department, those who had earlier served as minister in charge or commissioner secretary or principal director. As you are aware, after sixty years of statehood, this one dream project has been implemented. Now, Nagaland ko aapne first medical college mein rahi hai hai. Not only for medical college, but it's also one type of research institute. This medical college, not only for medical college, but it's one type of research institute. यहां काम कर रही है. सारा नागालेंट की जनता के लिए. यहां के रेदबीसीज के लिए. रिसर्च करेगा उसका स्वरोशन आएगा. नागालेंट के हेल्ट को एड्रेस करेंगे, हेल्थ इस्यू को एड्रेस करेंगे, और अमारे नागालेंट के यूथ को अपने हे स्टेट में मेडिकल एड्यूकेशन की ऑपरचुनिटी दे रहा है. उसका उप्यूग मल्टी परपस है. और मोदी जी न कहा है कि नौर्थ इस्ट का डालोप्मेंट भारत के विकास के लिए जरूरी है. इंडिया के डालोप्मेंट में नौर्थ इस्ट अपना बहुत बड़ा कॉंटि कर सकता है. नागालेंट के डायनेमिक एड़ारी चिफ्ट पिनिस्टर नप्यू जी को में बोल रहा था कि नागालेंट में जो अपर्चुनिटे ए इस इस जाए जी सेकंड विजिट बिफर फाइव यहर्स से गो, आप विजिटेट टो नागालेंट एड अन एक टाइम, इवेंट टो नुगवा, मैं नुगवा गया था, मैंने हेलिकोप्टर से यहां की ग्रिनरी को देखा, यहां में एक दिन रुका था, यहां का कल्च्र के बारे में मुझे पता चला, यहां की पीसफूल लाइपस्टाइल के लिए मुझे पता चला, यह ओपर्चुनिटी की इन नागा लेंड है, यहां का वाइबरांट कल्च्र, कॉन्वीन फेस्टिवल, इसमार डेसमार में जब कॉन्वीन फेस्टिवल स्टार्ट होगा, तब गुजराती टुरिष्ट के रुप में मैं फेमिली के साथ हाँगा, 16 tribes come to single platform, accept great things, यह बहुत बड़ी बात है, सिख सारे स्टेट की 16 tribes, एक सिंगल platform पर आएगी, और perform करेगी, अपना, एक कल्चर को सयोज के रखने की बहुत बड़ी व्यवस्ता है, जो टेडिश नभी हमरे पुरूज ने बनाई है, कई स्टेट उसको लही संभाग पाए, लेकिन नागालेंड ने उसको संभाग के रखी है, फ्रस्टिवर के रूप में, आप उसको मनाते हैं, मैं मानता हूँ कि ए बहुत बड़ी बात है। The active journey of NIMSAR has just begun, with 100 MBBA students from states of Nagaland, Rajasthan, Jha, चुसिं तुमोरो's doctors, the Indian medical graduates, who shall have all the attributes of the best physician, who will be the most ingenious inspirer of the hope and healing. Only a life lived for others is a life worthwhile. Patient-centered care comes alive when we walk alongside patients on a shared healing journey and which skills, attitude, values and responsiveness so that graduates can function as appropriately and effectively as physician of first contact of the community while being globally relevant. This is not a story only for Nagaland, this is a story to be applied for India as well as internationally. Our khattar break loo, say thank you very much. At office, I may be the boss, but being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama! Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great! Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. The program is called Rural Unemployed Youth दे फ्री ट्रेइनिंग ओफर कुरें तु ट्रेइनिंग प्रोग्राम दे ट्रेइनिस कान क्लास्रूम्स दे अलाग सेक्टर्स अरो ट्रेइज लगा थेवरी हिके आरो प्राक्तिकल क्लासेज बिलो है तो ट्रेनिंग प्रोग्रम दो ट्रेनी सकांगे, प्राक्तिकल क्लासस दी बिशी फोकस कुरे असोल ट्रेटला एक्स्पीरेंस दी गुलेंगे। प्राक्तिकल क्लासस दी गुलेंगे, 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 प्राक ट्रेनिंग दो और गनिक कोफी लुयमर मुंसन्यम्ती पर कोफी बोर्ट अफ इंडिया लोगुदे मिलीकिन अउगनाइस कुरुषी और चीफ इन्फरमेशन कमिशनर आई मियून जमिर पर होस कुरुषी रिसोर्स परसन कोफी बोर्ट अफ इंडिया पर जयांता गोश कुन कोफी बोर्ट जोहार्ट लगए डेपिटी डिरेक्टर एक्स्टेंशन असे ताय पर कुषी कि नागलन कोफी दो बिशिबाल असे किंटो इंटरनाशनल मार्केट ते थागी बुले किनिका प्रिसेस अरो टेक्नोलोजी चुला बुले जाने बोल लगए ताय कुषी कि नागलन कोफी दो फार्मर्स कार इंटरेस्ट थागी बी मार्केट लिंकेच नाथा किया निमिदे सक्सेस ना पाई गिनासे आय मियून जमेर पाई हुषी कि फार्मर्स कान कोफी प्लंटेशन कुरिया दो सोका पाई इंकरेच कुरिया निमिदे असे औरो ट्रेनिंग पाई जनाई हिए कि और्डिनरी मानु भी इतु फार्मिंग कुरूबले लगए अधिजर तोंपंग मजकंपा कुषी कि मुकोक्चूं ने कौफी प्लंटेशन भिषी कुरूषी कि फार्मर्स कान गे इतु अपरेकू जनकारी नादिया निमिदे फेलुषी Plantation Development Corporation, there was the pioneer in taking up the coffee but somehow for certain things it got winded up and then slowly during the 9th plant period the coffee board has taken up coffee from 9th plant till today and in 2015-16 Land Resource Development Department has come forward as a nodal department and they started helping us, helping coffee board and the coffee farmers to take up the coffee but here what I mean to say is that individual farmers they should be well equipped with the training facilities and more knowledge on coffee cultivation because Nagaland is having so many districts it's almost like 19 districts as of now isn't it so there we are there is the coffee is spreading everywhere some places Arabica coffee is coming up some places Robusta coffee is coming out so the growers need to know more about the cultivation practices and how things has to move on presently the current situation of coffee in the state of Nagaland is I am seeing it is very good entire northeastern region where the elevation is more than 1000 meters say around 750 to 1000-1500 meters MSL Arabica coffee is coming up well and in Nagaland many places this Arabica coffee is one of the important crop which is having a very wide demand in the international market and Arabica is fetching a better price than Robusta coffee but when the elevation is not good is not shooting for Arabica they can go for Robusta plantation cultural sustainability is an important so there we are there